जहिन वंदमात्रम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जहारखंड JFWCE पर इच्छा 2024 यानि कि जहारखंड फिल्ड वरकर कॉंपेटिटिटिव एक्जाम 2024 का यह जो आपका वेकेंसी आया है जो की 510 पद है इसमें ठीक है तो आज के यह वीडियो आप सभी के लिए पूछे जाएंगे ठीक है और यहां पर जितने भी कोच्छें बताये जाएंगे यह सबी कोच्छन आपके न्यू सिलेबस के अधार पर दिया ठीक है तो आपको इस वीडियो को सुरू से लेकर कर कहां तक जो इड़ देखना है और मैं आपको बता दू कि यह पेपर ठाड क से आपको 10 कोचन पूछे जाएंगे और वहीं सामाने विज्ञान से बात करें तो 20 कोचन आपको देखने के लिए मिलेगा ठीक है तो आपका जो पैनल मेरी इस्ट मनेगा यह पेपर सेकेंड और पेपर 3 की तियारे एकदम जबर्जस तरीक्षी से करतें तब यहां पर इस बा यका स्टार्ट करते हैं कि एड्स का पूर्ण रूप क्या है दोस्ते जो ऐड्स है यह एक परकार का वाईज अधिक है और इसका फूल फॉर्म होता है यह क्या होदा एक फूल फॉर्म तो राइट एंसर होईगा एक वाइस इम्यूम डिफिसिंसी सेंग्रॉम यारी कि आप जैनเรา के द्वारा या फिर waaterола को गिया था एडवर्ड जैनर में चेचा के ठीके काथ यां ने की राइक एडबर्ड जैनर ने चेचा किन का खोट किया था तो वहें बात करें इन्होंने दोस्तों DNA सनोंचरों मोड़ल रिया थे कैसे नंग पूछन पूचई जाता है कि DNA सनोंचरों मोड़ल किस ने दिया था तो वार्सन एवम क्रिकने थे यह आपको पता होना चाहिए बहुत important question है next question है कि यूरिया में nitrogen का प्रतिशत कितना होता है दोसितने ये यूरिया है इसमें nitrogen की बात करें तो कितना percent nitrogen पाई जाता है 46% 56% 76% या फी 90% तो यूरिया में बात करें तो nitrogen जो होता है ये 46% होता है यानि की option number यहाँ पे 46% ठीक है अगला caution है कि गौबर गेस में मुखी रूप से पाय जाता है, दोस्तों यह जो यहां पर एंसर होगा नहीं, ठीक है, दोस्तों यह पर जितने भी कोचिन बता जा रहे हैं, यह सब्सक्राइब कहें, और आपको बताना कि आप कितने कोचन ऐसे हैं जिसका एंसर आप सही सही कर पा रहें अपना स्कोर इमंदारी पूरवक्त हरे एक स्टूरेंट कमेंड वोक्स में कमेंड करके जरू लिखेगा ठीक है अगला कोचन है कि चौकलेट स्वास्थ के लिए हानी कारक होता है दोस्तों बात करें इसमें सबसे अधिक जो होता है यह निकल होता है जो कि हमारे स्वास्थ के लिए काफी यदा हानी कारक होता है यानिक आपस नमर भी राइट एंसर होगा इसलिए आप लोग सुनते होगे कि बच्चे लोगों को अधिक से अधिक चॉकलेट नहीं खाना चाहिए ठ 18 वर्ष, 28 वर्ष, 84 वर्ष या फिर 48 वर्ष तो यूरेनस गराफ की बात करें तो टोटल 84 लगाते है दोस्तों सुरी का एक चकर परिकर्मा करने में ठीक है और वहीं पिर्थवी की बात करें हमारा अर्थ है यह कितना दिन का समय लेता है तो 350 दिन का ठीक है यह आपको पता हवाई जहाज तो यह मैक सब्सक्राइब दोस्तों इसका परियों किया जाता है यह किया जाता है हवाई जहाज की गति को मापने के लिए यानि क्योप से नंबर डी राइट एंसर होगा हवाई जहाज अगला कोचन है कि कैपिलर का नियम नियम में से किस्ते संबंदित है यह जो कैपिलर का नियम है यह इन में से किस्ते संबंदित है गुरुत्वा कर्शन के नियम से ग्रहों की गति से या उर्जा के श्रंडरंचन के नियम से या इन में से कोई नहीं तो दोस्ते जो कैपिलर कर नियम है यह किसे संबनित है तो ग्रहों की गती से यानि की आप्स नंबर या फिर राइट एंसर होगा ग्रहों की गती से ठीक है मता अमल तास का पाधा मैरे दोस्त किससे तो सिया निकाला तो ओधा प्रस्ण। न है कि कौन सी गरंथी सरील का ताप नियत रखती दोस्तों इनạn से कौन सी स्टेमस तो सही उत्तर हो जागा कोचन 15 है अगला कोचन है कि गाई के दूध में किस विटामिन की प्रचूरता होती दोस्तों गाई की दूध है इसमें देखा जाय तो क्यों से विटामिन जो है यह प्रचुर मातर में पाये जाता है विटामिन B, विटामिन A, विटामिन D या फी विटामिन K, तो गाई की दूद की बात करें तो इसमें जो सबसे अधिक विटामिन होता है यह विटामिन B होता है यानि क्यों आप्स नंबर है यह पायदा करता है blood flu यानि क्यों नंबर यहां पर सी राइट टेंसर होगा option C ठीक है कर यहां में यह भी question पूछा कि दोस्तों कि H1 यह क्या कौन सा वाइरस पायदा करता ठीक है तो यह करता है स्वाइन फ्लू यह भी आपको पता होना चाहिए ठीक है अगला कोचन क्या पूछागे आपसे बहुत इंपार्टन कोचन है कि अम्नियोसी टेसिस यह जो अम्नियोसें टेसिस है एक तकनिक है जो कि किससे संबंदित है तो यह किससे संबंदित है अमोनिया के परयोग से प्रेलू कार्यों में सरली करन से तो कोचन नमर 13 का जो सही उत्तर हो जगा यह हो जगा ब्रून के लिंग के पर इच्छन से संबंदित है यानि को आपसन भी राइट एंसर हो जाएगा अगला प्रस्ट क्या पूछा गया है कि जोती तीवरता का मात्रक क्या है यह जो जोती होता है दोस्तों इन में से कौन सा लोग कौन लोग है कौन सा वैक्ति जिन्हों ने खुज किया कि मलेरिया जो है कि मच्छड द्वारा ट्रांस्मीट होता है तो 15 का जो सही उत्तर हो जगा आपसन नमबर यहां पर यह राइट एंसर होगा रोलांड रॉस ठीक है रोलांड इसके दौआरा होता है सबसे अधिक होता है यह होता है यह रही तरी हर्मूरा यहां तरह और गाया जैएं तोJe हो जाए है अगला कोचन है कि निवन में से कौन से आमला पेट की जिवानों को नास करता है जो की पेट में जितने भी जिवानों होते उनको नास कर देता है तो एचल का होता है यहां से कौन सा हर्मोन के द्वारा होता है यही कोचा गया तो सही उत्तर हो जीगा और यहां पर यहां के बी एंडरी लेंदलीन ठीक है एंडरी लेंदलीन हार्मन के द्वारा आणि के आप्स No.B right answer हो जाएगा अगला कोचन है कि लड़का ही पैदा होगा दोस्तो बार बार रड़ीट हुआ है एक जाम में कोचन का भी लड़का भी लड़की पूछ जाता दो कि लड़क अगला kov protection है कि cry Будek क्रायो लायट यह किस धातू का क्रायो क्राइो लायट कॉन सा धातू का मस्त का परियोग दोस्तनी में किया जाता है कि कौन सा दातू के उसका परियोग परियोग जो है को का सिपल यानरे में परियोग का ज जाता है जर्मन सिल्वर तांका या फिर मोनल धातू या फिर डूरे लुमीन तो राइट एंसर हो जगा है इस कोचिन को आपस नमर डी डूरे लुमीन यह जो मिस्ट धातू है इसका परयोग जो है दोस्तों यह वाई यान के इतने भी पार्ट होते हैं उनको बनाने में किया जाता है ठीक है कि मानोसरीर की सबसे बड़ी गरंती है दोस्तो मानोसरीर की सबसे बड़ी गरंती की भात बहुत इबहाँ। अगले कोचन है कि oxygen की खोज किस ने की थी दोस्तों बहुत ज़्याद इंपार्टेंग कोचन यह भी जो oxygen है इसकी खोज की बात करें तो किसकी दवारा इसका खोज किया गया तो ट्रिश्टले की द्वारा Newton की द्वारा रधर फोड या फी एडवर्ड जेनर तो यह जो oxygen है मेर का खोज किस ने किया तो एडवर्ड जैनर यह तीनों कोचन आपके एक्जाम से लिकाफ ज़्याद होंगे ठीक है यह आपको याद रख लेना ठीक है कि न्यूटर ने किसका सिधान दिया तो गुलुत्वा करसन का रधर फोड ने किसका कि खोज किया प्रोड टोन और किद वारा पीस